जय हिंद, वंदे मातरम। साथियों, आज बात करेंगे bsc nursing course के बारे में। पूरी डिटेल में बताने वाला हूं कि bsc nursing kya hota hai, इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होता है, bsc nursing करने के बाद में आपको कहां-कहां पर जॉब मिल सकती है, गवर्नमेंट सेक्टर में, प्राइवेट सेक्टर में क्या-क्या जॉब ऑप्शंस हैं, कितनी सैलरी मिल सकती है। तो bsc nursing को लेकर आपके जितने भी क्वेश्चंस हैं उन सब का आंसर आपको आज की इस वीडियो में मिलने वाला है। तो कंप्लीट इंफॉर्मेशन के लिए कंप्लीट वीडियो देखना होगा, आधी अधूरी जानकारी सबसे खतरनाक होती है। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा और यदि आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए इसी तरीके की इंफॉर्मेशन वीडियो लाता रहता हूं। तो साथियों, बात करते हैं bsc nursing के बारे में, पहले कुछ ओवरव्यू है वो जान लेते हैं। तो साथियों, bsc nursing एक चार साल का अंडर ग्रेजुएट डिग्री प्रोग्राम है जो कि मेडिकल की फील्ड में कराया जाता है। इसको वो बच्चे कर सकते हैं जिनके अंदर सेवा भाव है, जिनको मरीजों की देखभाल करनी है, डॉक्टरों की हेल्प करनी है, चाहे वो ऑपरेशन में हो या, अ, नॉर्मली जर्नली हो। तो एक तरीके से हम इनको डॉक्टर के असिस्टेंट कह सकते हैं। तो bsc nursing वो लोग कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि bsc nursing के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होता है। तो साथियों, bsc nursing के लिए जो योग्यता चाहिए होती है उसमें आपकी मिनिमम क्वालिफिकेशन टेंथ प्लस टू होनी चाहिए। उसमें आपके पास पीसीबी होना कंपलसरी है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, और उसके साथ साथ एक सब्जेक्ट और है जो कंपलसरी होता है, वो होता है इंग्लिश, यानी कि इंग्लिश भी आपके पास होना अनिवार्य है। यानी कि चार सब्जेक्ट हो गए आपके पास कंपलसरी जो आपके पास ट्वेल्थ में होने चाहिए। उसके साथ साथ आपकी मिनिमम परसेंटेज 50% होना अनिवार्य है, यानी कि ट्वेल्थ में आपके कम से कम 50% हो। यदि कोई आपकी कैटेगरी लगती है एस सी एस टी तो वहां पर आपको 45 पर भी आपको एडमिशन मिल जाता है। अभी एडमिशन प्रोसेस की भी हम बात करेंगे। इससे आगे बात करते हैं साथियों, एडमिशन प्रोसेस क्या रहता है, किस तरीके से एडमिशन होता है। तो साथियों, एडमिशन जो होता है वो दो तरीके से होता है, एक होता है मेरिट बेस्ड और एक होता है आपका एंट्रेंस बेस्ड। अब जो एडमिशन है लगभग ऑल ओवर इंडिया में वो कर दिया गया है एंट्रेंस बेस्ड, यानी कि जिस बच्चे ने नीट का एग्जाम दिया हुआ है और नीट का एग्जाम क्वालिफाई है, अब सिर्फ वही बच्चे क्या कर पाएंगे, अ, bsc nursing कर पाएंगे। तो यानी कि नीट का एग्जाम देना कंपलसरी है। कुछ आपकी यूनिवर्सिटी, कुछ यूनिवर्सिटी और कुछ मेडिकल कॉलेज, उन्होंने क्या किया हुआ है, अपने एंट्रेंस एग्जाम बनाए हुए हैं। जैसे एम्स दिल्ली है, उनका अपना एंट्रेंस एग्जाम होता है, और भी काफी सारी यूनिवर्सिटी है जिनका अपना एंट्रेंस एग्जाम होता है। उस एग्जाम को देकर के आप अपना क्या कर सकते हैं, bsc nursing में एडमिशन ले सकते हैं। यानी कि अब bsc nursing के लिए आपको एंट्रेंस एग्जाम देना कंपलसरी है। मेरिट बेस अब जो आपका एडमिशन है वो लगभग खत्म हो गए हैं। इससे आगे बात करते हैं साथियों, नेक्स्ट है कोर्स फीस। तो कोर्स फीस जो डिपेंड करती है साथियों, वो डिपेंड करती है आपको कॉलेज पर कि आपको किस कॉलेज या यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिल रहा है। यदि आपको गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन हो जाता है तो वहां पर जो आपकी फीस है वो आपकी 1680 फाइव से लेकर के और थर्टी थाउजेंड तक हो सकती है पर ईयर की, यानी कि सोलह हजार पिचासी रुपए से लेकर और थर्टी थाउजेंड तक आपकी ये फीस हो सकती है। और यदि हम बात करें यदि प्राइवेट कॉलेज की, तो प्राइवेट कॉलेज की फीस आपकी एक लाख रुपए से लेकर और दो लाख पच्चीस हजार या ढाई लाख रुपए तक आपकी फीस हो सकती है। तो फीस जो डिपेंड करती है वो डिपेंड करती है कॉलेज और यूनिवर्सिटी के ऊपर। साथियों, इसके साथ साथ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर करनी थी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया हुआ है Saksham Scholarship के नाम से। हर साल सक्षम एजुकेशन हजारों बच्चों को स्कॉलरशिप प्रोवाइड करती है। तो यदि आपको भी किसी भी कोर्स में एडमिशन लेना है तो वहां पर जाकर आप अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। आपको कंफर्म हो जाएगा कि आपको कितनी स्कॉलरशिप मिल सकती है। ये जो स्कॉलरशिप है गवर्नमेंट से अलग है और रजिस्ट्रेशन का किसी प्रकार का कोई शुल्क नहीं है। तो ज्यादा से ज्यादा बच्चों में इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं, जिससे कि ज्यादा से ज्यादा बच्चों का भला हो सके। बात करते हैं साथियों, नेक्स्ट है कि इसके बाद में करने के बाद में जॉब ऑप्शंस क्या-क्या हैं, कहां-कहां पर हमें जॉब मिल सकती है, हम किस-किस पोस्ट पर जॉब मिल सकती है। तो साथियों, सबसे पहले जो बड़ी पोस्ट होती है वो nursing मैनेजर, यानी कि नर्स मैनेजर आप बन सकते हैं। b.Sc nursing करने के बाद में आईसीयू नर्स बन सकते हैं, रजिस्टर्ड नर्स आप बन सकते हैं, क्रिटिकल केयर नर्स आप बन सकते हैं, असिस्टेंट नर्स बन सकते हैं, इमरजेंसी में आप नर्स बन सकते हैं, फर्स्ट एड नर्स आप बन सकते हैं और मिलिट्री में आप जा सकते हैं। तो साथियों, यानी कि आप nursing का कोर्स करके बन सकते हैं सिर्फ नर्स ही, या आप कह सकते हैं जूनियर असिस्टेंट डॉक्टर, लेकिन कभी भी आप ऑफिशियल अपने नाम के साथ में डॉक्टर नहीं लगा सकते। ध्यान रखिएगा, ऑफिशियली आप अपने नाम के साथ में डॉक्टर नहीं लगा सकते। वैसे कह सकते हैं आप हॉस्पिटल में काम करते हैं तो आओ डॉक्टर साहब, आओ डॉक्टर साहब, लेकिन ऑफिशियली आप अपने नाम के साथ डॉक्टर नहीं जोड़ सकते हैं यदि b.Sc nursing करते हैं तो भी। अब इससे आगे बात करें साथियों जॉब ऑप्शंस की, क्या गवर्नमेंट में वैकेंसी आती है या फिर नहीं आती है, गवर्नमेंट में जॉब मिलेगी या नहीं मिलेगी, या जॉब मिलती है या फिर नहीं मिलती है। तो साथियों, यदि आप b.Sc nursing करते हैं तो हॉस्पिटल में जो सबसे ज्यादा जॉब होती है वो nursing की ही होती है, यानी कि जॉब की कमी नहीं है, लेकिन सैलरी आपको एक लिमिटेड ही मिलती है, यानी कि सैलरी पैकेज ऐसा नहीं है बहुत हाई आपका हो सकता है, तो सैलरी ऐसा नहीं है कि बहुत हाई होगी, लेकिन जॉब की कमी नहीं है। तो जितने भी गवर्नमेंट में बहुत ज्यादा वैकेंसी आती है, प्राइवेट सेक्टर में हॉस्पिटल्स में काफी ज्यादा वैकेंसी आती है, लेकिन सैलरी लिमिटेड ही है। तो सैलरी की यदि हम बात करें तो टू टू फोर लाख का पैकेज आपको मिल सकता है स्टार्टिंग में, जो आपका स्टार्टिंग पैकेज हो सकता है। तो दो से चार लाख का पैकेज आपको पर एनम का मिल सकता है। तो ये आपका सैलरी पैकेज रहता है। तो साथियों, यदि आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। और यदि भी आपका अभी भी कोई डाउट या क्वेश्चन रह गया है तो आप मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं जितने जल्द से जल्द होगा उसका आंसर या उस पर वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगा। तो चलिए साथियों, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में इस तरीके की इंफॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।